और इसे वीच एक बड़ी खबर आ रही है आपको बता दे आज प्रियंका गांधी का राजस्थान दौरा है ये बड़ी जानकारी इस वक्त की आपको बता दे प्रियंका गांधी आज राजस्थान दौरे पर रहेंगी राजस्थान विधान सभा चुनाओ 2023 से जड़े हो यह बड़ी जानकारी आपको बता दे राजस्थान विधान सभा चुनाओ के लिए 25 नमंबर को वोटिंग होनी है जसको लेकर ये दौरा बेहत महात्वपून है आज राजस्थान दौरे पर रहेंगे प्रियंका गांधी सागवाडा और चितोरगड में वो जनसभा करेंगी जहाँ पर मुख्यमंत्री अशोग गैलोध भी उनके साथ मौझूद रहेंगे तो ये बड़ी जानकार इस वक्त कि आपको दे रहे हैं राजस्थान विधान सभा चुनाओ से जुड़ी हुई कॉंग्रेस के समर्थन में वोट डालने की अपील जो है की जाएगी तो राजस्थान विधान सभा चुनाओ से जुड़ी है बड़ी जानकारी आज प्रियंका गांधी राजस्थान दौरे पर रहेंगी आपको बता दे कि अब पूरा फोकस कॉंग्रेस का राजस्थान पर ही रहने वाला है कॉंग्रेस की तमाम देगज हैं वो दौरे करेंगे जन सभा करेंगे और इसके साथ ही जनता को साथने की पूरी कोशिश जो है वो की जाएगी आपको बता दे कई बड़े दावे और वादे भी कॉंग्रेस पार्टी कर रही है ऐसे में देखना ये है कि जनता क्या विश्वास करके दुबारा सत्था वापसी कराएगी तो प्रियंका गांधी का आज जो राजस्थान दोरा है वो ज़रा डेटेल आप जान लीजे क्या कुछ कारिकरम कितने बज़े रहेगा सुबह 11 बजे विशेश विमान से दिल्ली से उदैपुर पहुचेंगी सुबह 11 बच कर 55 मिनट पर उदैपुर या पोज पर पहुचेंगी प्रियंका गांधी तो दोपहर बारा बचकर पांच मिनट पर उदैपुर से सागवाड़ा के लिए रमाना होंगी प्रियंका गांधी जहां पर जनसभा अस्थल पर पहुचना होनी है दोपहर बारा बचकर 30 मिनट से एक बचकर 30 मिनट तक सागवाड़ा में चुनावी सभा को प्रियंका गांधी संबोधित करेंगी और दोपहर एक बचकर 30 मिनट पर चित्तोड़ गड़ के लिए वो रमाना होंगी वहाँ भी जनसभा उनकी होनी है और वहाँ भी जनसभा को सं बोधित करेंगी उनकी मौझूदगी इस समय रहेगी दो पहर साड़े तीन बज़े चित्तोडगर से उद्यपूर के लिए रवाना होंगी और इसके साथ ही आपको बता दे कि शाम चार बज़े उद्यपूर या पोड़ पहुचेंगी प्रियंका गांधी तो शाम चार बज़ कर पांच मिनट पर उद्यपूर से द्ली के लिए रवाना होंगी वापसी होगी उनकी चार बज़ कर पांच मिनट पर यानि की पूरे दिन मौझूदगी रहेगी प्रियंका गांधी की राजस्थान के सागवाड़ा में और चित्तोडगर में